नई नई भिंडी आ रही है और भिंडी जब नई शुरुआत में आती है गर्मियों की तो बहुत ही महँगी होती है। और जब महँगी भिंडी हो और हमारे लोग हो ज़्यादा बनाने के लिए खाने वाले, तो हम क्या करें, उसके लिए उपाय है ये। आज मैं बना रही हूँ प्याज के साथ भिंडी, एकदम खिली खिली कैसे बनेगी वो आपको दिखाते हैं। ये मैंने आधा किलो भिंडी ली है, जिसको दो से तीन बार अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है और एक साफ सूखे किचन टॉवल से हम इस तरह से उसे पोंछ लेंगे ताकि जो उसमें गंदगी है वो भी हट जाए और पानी भी सूख जाए। अगर उसमें पानी भिंडी में जितना कम से कम रहेगा, आपकी भिंडी उतनी खिली खिली बनेगी। इस तरह से गोल गोल पीसेस में पतले या जितने भी मोटे आप रखना चाहें रख सकते हैं और कट कर लीजिए सारी भिंडी को। इससे हमारी भिंडी जो छोटे-छोटे पतले-पतले आप कट करेंगे पीसेस को तो क्रिस्पी बनेगी और अच्छे से बनेगी गोल-गोल भिंडी। ये देखिए भिंडी मेरी सारी कट के तैयार हो गई है। इसमें मैं तीन हरी मिर्च भी डाल दे रही हूँ। मैं लाल मिर्च कम यूज़ करती हूँ, हरी मिर्च ही घर पे जब खाना बनाना हो तो ज़्यादा यूज़ करती हूँ। चार मैंने इसमें प्याज ले लिए हैं। अगर हम प्याज या आलू भिंडी में डाल देते हैं तो उससे भिंडी बढ़ जाती है, आपके घर के लोगों के लिए पूरी हो जाएगी, या फिर एक्स्ट्रा मेहमान आ गए हैं उनको पूरी करनी है महँगाई के टाइम में, पूरी हो जाएगी। सरसों का तेल ले लिया है जिसे गर्म कर दिया है, हल्दी डाल दी है और मैंने अपने डाल दी है भिंडी। मैं अपनी सब्जियां लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ, आप लोग भी बनाइए, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। इससे आपके शरीर में खून की कमी नहीं होती है और जो आयरन जो लोहे की कढ़ाई में होता है वो जाता है। लोहे की कढ़ाई में बनाए हुए खाने के ऊपर अगर आप नींबू निचोड़ के खाते हैं तो डायरेक्ट आपका आयरन आपकी बॉडी एब्जॉर्ब करती है। तो आप भी इस तरह से लोहे की कढ़ाई ले सकते हैं और कहीं से भी ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। भिंडी को एक बार हिला लिया और फैला लिया, धीमी धीमी आंच पे रखेंगे, बहुत ज़्यादा भिंडी को नहीं छेड़ेंगे। मैं जब हिला रही हूँ तो आप देख रहे हैं ऑलरेडी भिंडी बहुत ज़्यादा लेस लेस नहीं है क्योंकि हमने उसे पोंछ लिया था, उसका पानी कम कर लिया था। अगर आप इसमें पानी रखते हैं ना ज़्यादा तो बहुत ही लेसवी लेसवी सी हो जाती है। थोड़ी थोड़ी देर बाद भिंडी को हिलाते रहिए और धीमी धीमी आंच पर इस तरह से फैला के दो से तीन मिनट के लिए रख दिया करिए ताकि एक साइड से पक जाए, फिर हम इसे हिला लें ताकि दूसरी साइड से पक जाए। जब आपकी भिंडी इस तरह से करते करते सेवेंटी टू सिक्सटी परसेंट कुक हो जाएगी तब हम इसमें अपने कटे हुए प्याज डाल देंगे। मैंने बारीक कटे हुए प्याज डाले हैं, आप इससे बगैर थोड़े मोटे काटना चाहें वो भी डाल सकते हैं। मिक्स कर लेंगे भिंडी में और ये भी भिंडी के साथ धीमे धीमे आंच पर पकते रहेंगे। थोड़ी देर बाद इसे ढक के रख देंगे, फिर पका लेंगे। अगर आपको हल्दी वगैरह कम लगती है तो थोड़ी और ऐड कर सकते हैं, मैंने और ऐड कर दी थी। ये ध्यान रखना है कि आपको शुरू में नमक नहीं ऐड करना है। मैंने भिंडी में अभी तक नमक नहीं ऐड किया है। भिंडी में जल्दी से नमक ऐड करने पर भी भिंडी अपना पानी छोड़ने लगती है, जिसकी वजह से आपकी भिंडी लेसवी बनती है, खिली खिली नहीं बनती। यहाँ पर मैं प्याज को कुक कर रही हूँ, ढक के पका लेंगे, खोल के पका लेंगे। इस तरह से आप इसे कुक करेंगे और जब लास्ट में आपके प्याज और भिंडी पक जाएंगे तब हम इसमें नमक और बाकी सब मसाले डालेंगे।
लास्ट आपका टिप है सूखे मसाले डालने में कि आप इसमें डालेंगे amchur powder. amchur powder डालने से आपकी भिंडी खिली खिली बनती है। अगर आपके पास amchur powder नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और थोड़ी देर फिर हम कुक करेंगे अपनी भिंडी को। लास्ट में जब हम भिंडी को पकाएंगे नमक डाल के, तब हम इसे ढक के रख देंगे थोड़ी देर के लिए। उलट पलट करके हिलाएंगे और आपकी भिंडी लगभग तैयार हो जाएगी। इसके बाद इसमें सूखे मसाले डाल देंगे कुछ, जैसे कि अगर नमक की कमी है टेस्ट करके देख लीजिए, नमक डाल दीजिए, amchur powder डाल देंगे, आप इसमें लाल मिर्च डाल दीजिए, dhaniya powder डाल दीजिए और सबको कर लीजिए अच्छे से मिक्स। amchur powder डालने से भी आपकी भिंडी खिली खिली बनती है। अगर amchur powder ना हो तो आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मिक्स करिए, हिलाइए, ढक के थोड़ी देर और रखिए, आपकी भिंडी बिल्कुल तैयार है। आपकी भिंडी अगर कोई मेहमान आ जाए तो बढ़ भी जाएगी और प्याज के साथ बहुत ही स्वाद लगती है, बिल्कुल प्लेन भिंडी से। तो ज़रूर इसको भी ट्राई करिए प्याज के साथ भिंडी, और दाल के साथ, चावल सब्जी के साथ इसे सर्व कीजिए तो आपको ये अच्छी लगेगी। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी भिंडी की और आपने ये ट्राई की या नहीं।